Jai Hind to all of you. You are welcome once again in our YouTube channel Trace Technique and Science. इस भाग में हम सीखेंगे गणित कक्षा 7 की प्रश्नावली 4.3 का प्रश्न नंबर 3, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। पहला समीकरण है इस प्रश्न का चार बराबर पाँच गुणित पी ऋण दो। अब इसके हमारे पास दो युक्तियां हैं हल करने की, दो विधियां हैं। एक विधि तो ये है कि हम इस पक्ष को इस तरफ लिख दें और इस पक्ष को इसी तर, इस तरफ लिख दें, फिर हल करें। हालांकि उससे हल में कोई अंतर आने वाला नहीं है, इसलिए जैसा लिखा है हम वैसा ही हल कर सकते हैं। अब हल करने की विधि वही है जो हमने पिछले प्रश्न में की थी कि ये पाँच का गुणा हो रहा है, यदि हम इस कोष्टक को हटाते हैं तो पाँच का गुणा इस संख्या में भी होगा और इस संख्या में भी होगा। तो इससे अच्छा ये होगा कि हम दोनों तरफ पाँच का भाग कर देंगे। पाँच का भाग दोनों ओर करने पर चार में पाँच का भाग करने पर यह हो जाएगा चार बटा पाँच बराबर पाँच गुणित पी ऋण दो बटा पाँच। इसमें भी पाँच का भाग हो गया, तो यहाँ पर ये पाँच से पाँच कट जाएंगे, क्या बचेगा पी ऋण दो। अब इसको भी हटाने के हमारे पास दो उपाय हैं। एक तो ये है कि जैसा हमने पिछले प्रश्न में किया था कि जो संख्या जुड़ रही है उसको हम जोड़ देंगे, घटा देंगे, या घट रही है तो जोड़ देंगे। तो यहाँ पर p में से ऋण दो, p में से दो घटाए जा रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, p में दो जो दोनों ओर दो जोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पर जो विधि दी गई है पाठ्य पुस्तक के उदाहरणों में, उसमें पक्षांतरण या स्थानापन्न करने का तरीका बताया गया है। तो उस आधार पर हम क्या करेंगे, ऋण दो का पक्षांतरण कर देंगे। अब पक्षांतरण हो सकता है आपके लिए नई चीज़ हो, नया शब्द हो, तो पक्षांतरण का मतलब होता है एक पक्ष से दूसरे पक्ष में लाना अथवा ले जाना। अब यहाँ समीकरण में आप जानते हैं समीकरण वह होता है जिसमें बीच में बराबर का चिन्ह होता है।
तो इसमें बराबर के चिन्ह के दोनों ओर दो पक्ष होते हैं, एक ओर दाहिना पक्ष होता है, दूसरी ओर बायां पक्ष होता है। तो जब कोई राशि दाहिने पक्ष अथवा बाहिने पक्ष में से एक पक्ष से दूसरे पक्ष में जाती है तो पक्षांतरण कहलाता है। अब यहाँ पर हम ऋण दो का पक्षांतरण करेंगे, इसको इस तरफ लाएंगे। तो पक्षांतरण में एक चीज़ और ध्यान रखना होती है कि जो चिन्ह उसमें लगा है, संख्या में लगा है, जिसको हम पक्षांतरण कर रहे हैं, उस चिन्ह का विपरीत हो जाता है, बदल जाता है। जैसे ये ऋण है, इसका पक्षांतरण करेंगे तो इस तरफ आकर ये धन हो जाएगा। तो हमने ऋण दो का पक्षांतरण करने पर चार बटा पाँच, यहाँ पर ऋण दो है, इस तरफ आएगा तो धन दो हो जाएगा, तो चार पाँच बटा पाँच धन दो बराबर पी। अब इसको यहाँ से लघुत्तम लेके जोड़ते हैं। मैं एक तरीका ये भी है कि इसका इसमें हमने गुणा कर दिया, पाँच दूनी दस, और इसमें कुछ नहीं किया, ये, ये इसको ऐसा ही कहीं ऐसा लिख दिया, तो चार धन दस बटा पाँच, चार और पाँच को दस को जोड़ दिया तो चौदह बटे पाँच बराबर पी। यही अभिष्ट हल है। अगला ऋण चार बराबर पाँच पी ऋण दो, इसमें भी हम क्या करेंगे, पाँच का भाग दोनों ओर करने पर तो ऋण चार बटा पाँच बराबर पाँच गुणित पी ऋण दो बटे पाँच, यहाँ भी पाँच से पाँच कट गए, पी ऋण दो बचा। इसमें भी हम क्या करेंगे, ऋण दो का पक्षांतरण कर देंगे, तो ऋण चार बटा पाँच धन दो, तो ये ऋण दो पक्षांतरण करने पर इस पक्ष से इस पक्ष में आया तो धन का हो जाएगा। ऋण चार धन दस, पाँच दूनी दस बटे पाँच। अब ऋण चार में धन दस जोड़ेंगे तो छः आएगा, या आप ऐसा समझ लें कि दस में से चार घटाएंगे तो छः बटा पाँच, पी बराबर छः बटा पाँच। यही समीकरण का अभिष्ट हल है। अगला सी है सोलह बराबर चार धन तीन गुणित टी धन दो। ये एक नया मेथड समझ में आ रहा है, फिर भी मैंने इसको हल करने का प्रयास किया है। अब ये चार धन तीन होना तो ये चाहिए कि इन दोनों को जोड़ दें, फिर हम सात का भाग कर दें, क्योंकि चार और धन तीन, चार धन तीन सात होते हैं, है ना। लेकिन इसमें कुछ अलग दिया है पाठ्य पुस्तक के उदाहरणों में, उस हिसाब से इसमें क्या करना है हमें, इस चार को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, चार को स्थानापन्न करने पर माने इस तरफ से इस तरफ ले आएंगे, तो ये हो जाएगा सोलह ऋण चार, और यहाँ पे क्या बचा, तीन गुणित टी धन दो, सोलह में से चार घट गए तो बारह बचे, ये ज्यों की त्यों रही।
अब हमें इस तीन को हटाना है तो तीन का भाग दोनों तरफ कर देंगे हम, <coughs> भाग तीन दोनों ओर, तो बारह भाग तीन, तीन गुणे टी धन दो भाग तीन, यहाँ तीन का भाग बारह में दिया तो चार बचे, तीन चौके बारह, और तीन से तीन यहाँ पे कट गए, टी धन दो, फिर धन दो का पक्षांतरण कर दिया, स्थानापन्न कर दिया, तो ये धन दो है, इस तरफ आएगा तो ऋण दो हो जाएगा, चार ऋण दो बराबर टी, तो टी बराबर क्या बचा, चार में से दो गए, दो बचे। यही समीकरण का अभिष्ट हल है। इसी तरह से अगला है चार धन पाँच गुणित पी ऋण एक बराबर चौंतीस, तो चार का पक्षांतरण कर दिया हमने, तो ये हो जाएगा पाँच पी ऋण एक बराबर चौंतीस ऋण चार, चौंतीस में से चार गए तो तीस बचा। फिर इस पाँच का हम भाग कर देंगे दोनों ओर, तो ये हो जाएगा पाँच गुणित पी ऋण एक बटा पाँच बराबर तीस बटा पाँच, तो पाँच से पाँच कट गए, यहाँ भी पाँच से तीस कट गए तो छः हो गए, पाँच छक्के तीस, पी ऋण एक बराबर छः, और एक का हमने पक्षांतरण कर दिया, ऋण एक है इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा छः धन एक, पी बराबर छः और एक सात। यही समीकरण का अभिष्ट हल है या वांछित हल है। अगला और अंतिम भाग है शून्य बराबर शून्य बराबर सोलह धन चार गुणित एम ऋण छः। इसमें भी हमने सोलह का पक्षांतरण कर दिया, शून्य ऋण सोलह हो गया, यहाँ धन सोलह है, इस तरफ आएगा ऋण सोलह हो जाएगा, बराबर चार गुणित एम ऋण छः। अब शून्य में से सोलह घटाएंगे तो ऋण सोलह आएगा, बराबर ऋण सोलह बराबर चार गुणित एम ऋण छः। अब चार का गुणा ना करके हम चार का भाग कर देंगे दोनों ओर, तो ये हो जाएगा सोलह बटे चार बराबर चार बट चार एम गुणित चार गुणित एम ऋण छः बटा चार, तो चार से चार कट गया और सोलह भी चार से कट जाएगा, चार चौके सोलह, तो ऋण चार बराबर एम ऋण छः जाएगा। फिर छः का पक्षांतरण कर देंगे हम, तो ये हो जाएगा ऋण चार धन छः, ऋण छः का धन छः हो जाएगा। ऋण चार में छः जोड़ेंगे तो दो आ जाएगा, तो एम बराबर आ जाएगा आपका दो। यही वांछित हल है। इस प्रकार से ये समीकरण प्रश्न क्रमांक तीन और उसके सभी भागों का हल हो गया। मिलेंगे हम अगले भाग के अगले प्रश्न का हल लेकर। जय हिंद। पढ़िए कहीं भी, सीखिए हमारे साथ सरलता से। वंदे मातरम।